कांस्टेबल का जो second shift का पेपर हुआ है उसके हम लोग Reasoning के क्वेश्चन देखने वाले हैं। जितने भी क्वेश्चन होंगे सारे के सारे देख लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपका Reasoning का पहला क्वेश्चन है, वह वेन आरेख चुने जो दी गई वस्तुओं के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से समझाता है। जैसे कि आपका जानवर है, सब्जियां हैं और आलू हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले जानवर का सर्कल अलग बनेगा और सब्जियों का अलग बनेगा। सब्जियों के अंतर्गत ही क्या आ जाता है, आलू, तो इसके अंदर समाहित हो जाएगा। ओके, तो ऐसा फिगर बनना है। तो ये किस में आ रहा है, ऑप्शन ए में। Option A is right answer. अगला है, निम्नलिखित प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से एक दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता। जो नहीं बनाया जा सकता वह शब्द हमें ज्ञात करना है। शब्द है आपका रिकमेंडेशन। तो एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं। पहला ऑप्शन है मॉनिटर। मॉनिटर के अल्फ़ाबेट आपको रिकमेंडेशन में मिलना है, तो सबसे पहले मॉनिटर के तीन अल्फ़ाबेट उठाते हैं, एम ओ एन, जो कि रिकमेंडेशन में है, एम भी है, ओ भी है और एन भी है। एन देखिए लास्ट में आ रहा है। ओके, फिर एन आई, तो एन डबल बार एन आ रहा है मॉनिटर में, सॉरी एन आई एन तो कर चुके हैं। अब है आई की बारी, आई भी है और टी भी है, फिर ओ भी है, फिर आर भी है, मतलब ऑप्शन ए जो है वो बन सकता है। फिर है ऑप्शन बी मेडिसिन। मेडिसिन के सारे अल्फ़ाबेट रिकमेंडेशन में है, तो देखिए एम ई डी, एम भी है, ई भी है और डी भी है। फिर आई, आई की बारी, आई भी है, फिर सी, सी भी है। अब देखिए यहाँ आई आ रहा है, डबल बार आई आ रहा है, जो कि रिकमेंडेशन में नहीं है, क्योंकि रिकमेंडेशन में एक बार आई आया हुआ है और मेडिसिन में दो बार, तो ऑप्शन बी आपका नहीं बन सकता, तो option B is right answer. अगला है, दिए गए चित्र में यदि त्रिभुज जो है डॉक्टर को दर्शाता है, वर्ग वकील को दर्शाता है और वृत्त साक्षर को दर्शाता है, तो उन डॉक्टर और वकीलों की संख्या ज्ञात कीजिए जो साक्षर हैं। सबसे पहले तो छोटा करते हैं इसको। त्रिभुज जो है वो डॉक्टर को दर्शाता है, ट्रायंगल जो है ये क्या हो जाएगा, डॉक्टर, और वर्ग वकील को दर्शाता है, वर्ग जो है ये वाला, ये क्या हो जाएगा, वकील, और जो वृत्त है वो साक्षर को दर्शाता है। तो वृत्त का हमें ऐसा हिस्सा लेना है जो साक्षर और डॉक्टर दोनों में आ रहा है। ओके, तो वो आपका आ रहा है पाँच, जो कि वर्ग में भी आ रहा है और जो कि ट्रायंगल में भी आ रहा है और वर्ग में भी आ रहा है, तो option D is right answer, पाँच आपका आंसर हो जाएगा। अगला है, यदि प्लस का अर्थ है भाग, लिख लेते हैं। प्लस का मतलब क्या है, भाग, और भाग का अर्थ क्या है, गुणा, लिख लेते हैं। भाग का मतलब है गुणा और गुणा का अर्थ है घटाओ, गुणा का मतलब क्या है, घटाओ, घटाना, और माइनस का मतलब, मतलब घटाओ का अर्थ क्या है, प्लस।
तो एक इक्वेशन दिया हुआ है, इसको सॉल्व करना है। तो इक्वेशन को लिख लेते हैं अट्ठारह प्लस छः divide by seven into five minus two. अब चिन्हों को अप्लाई कर देते हैं। अट्ठारह प्लस प्लस का मतलब देखिए ऊपर क्या है, भाग, तो भाग कर दिया। फिर छः भाग, भाग का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई। फिर सेवन इंटू, इंटू का मतलब है माइनस, तो माइनस कर दिया। फिर माइनस, माइनस का मतलब क्या है, प्लस। बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले डिवाइड वाला सॉल्व करते हैं। अठारह में छः का डिवाइड करते हैं, तीन बार गया, तो three into seven minus five plus two. अब मल्टीप्लाई सॉल्व करते हैं, तीन सत्ता इक्कीस माइनस पाँच प्लस टू, इक्कीस में से पाँच गया तो आपका बचेगा सोलह, और सोलह प्लस टू कितना हो जाएगा, सत्रह। सोलह प्लस टू कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। कितना, अठारह। तो option D is right answer. अगला है, चार विकल्पों में दी गई आकृति एक्स की सही दर्पण छवि होगी। देखिए ये है आपकी छवि और दर्पण प्रतिबिंब इसमें से कौन सा बनेगा। तो दर्पण प्रतिबिंब बनाने के लिए सबसे पहले ये वाला हिस्सा जो है वो दूसरी ओर जाएगा और कैसा हो जाएगा, वैसे ही रहेगा, नीचे की तरफ ही रहेगा ये पूरा हिस्सा। ओके, तो आप एक बॉक्स बना लीजिएगा ऐसे, और ये वाला हिस्सा दूसरी तरफ चला जाएगा। ओके, तो ऐसे बना लीजिए, ऐसे, और फिर ऐसे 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 मिला दिया। उसके बाद ये वाला ऊपर वाला हिस्सा जो है वो दूसरी तरफ चला जाएगा और कैसा बन जाएगा, ऐसे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, उसके बाद ऐसे, फिर आगे वाला भी चिकोना बन जाएगा। तो ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, तो ये आ रहा है ऑप्शन एक में। देखिए एक वाले फिगर में आ रहा है, तो option B is right answer. अगला है डी बी एम एस का संबंध है एस एम वी डी से, तो जावा का संबंध बताना है, तो लिख लेते हैं डी बी एम एस, इससे क्या बन रहा है, एस एम वी डी। तो देखिए यहाँ से पीछे से सारे अल्फ़ाबेट पलट गए, आगे आ गए सारे के सारे। ओके, डी वाला लास्ट में चला गया। सेम प्रोसेस हम लोग जावा के लिए लगाएंगे, तो जे ए वी ए, पीछे से सारे अल्फ़ाबेट पलट देंगे, ए फिर वी फिर ए फिर जे, तो A B A J, A B A J, option A is right answer. अगला, एक व्यक्ति अपने घर से शुरू करता है और दस किलोमीटर पश्चिम को की ओर चलता है। मान लेते हैं स्टार्टिंग पॉइंट ये इसका घर है ए बिंदु, और पश्चिम की ओर उसका घर है, पश्चिम दिशा इधर होती है। कितना चलता है, दस किलोमीटर। फिर वह दाएं मुड़ता है और सात किलोमीटर चलता है, तो यहाँ से आपका दायां क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ, कितना चलता है, सात किलोमीटर। फिर वह दाएं मुड़ता है और चौदह किलोमीटर चलता है, तो यहाँ से आपका दायां इधर हो जाएगा, कितना चलता है, चौदह किलोमीटर। ओके, फिर बाएं मुड़ता है और चार किलोमीटर जाता है, तो यहाँ से आपका बायां क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ, कितना जाता है, चार किलोमीटर।
और अंत में वह बाएं मुड़ता है और चार किलो, चार किलोमीटर जाता है। तो यहाँ से आप लास्ट पॉइंट ऊपर है, कलर को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं जिससे आपको समझ में आ जाए। यहाँ से आपका बायां क्या हो जाएगा, पीछे की तरफ होगा, तो यहाँ से लेके यहाँ तक हो जाएगा चार किलोमीटर। अब देखिए यहाँ से ये ये मिला देते हैं, नीचे देखिए दस है तो ये भी आपकी दस हो जाएगी, और इसको भी इसको मिला सकते हैं। अब ये जो दूरी है वह व्यक्ति अपने घर से कितनी दूरी पर है, तो ए पॉइंट से ए पॉइंट से यहाँ पर आ गया, तो कितनी दूरी पर है, तो ये दूरी तो आपकी ये वाली सात हो गई, और सात और ऊपर ये कितनी बची, कितनी बची गाइस, चार, तो सात चार ग्यारह किलोमीटर। तो option D is right answer. अगला है पिघलना तरल होता है, पिघलने से जमना क्या होगा, तो देखिए पिघलने का संबंध तरल से है, जमने का संबंध किससे हो जाएगा, तो जमने में बर्फ़ भी आता लेकिन आपका हो जाएगा तरल से ठोस हो जाएगा जमना, ठोस। Option is right answer. अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति उत्तर दिशा में सात किलोमीटर चलता है। उत्तर दिशा होती है गाइस ऊपर की तरफ, स्टार्टिंग पॉइंट ए ए मान लेते हैं, कितना चलता है सात किलोमीटर। फिर बाईं ओर मुड़ता है चार किलोमीटर चलता है, यहाँ से आपका बायां क्या हो जाएगा इधर की तरफ, कितना जाता है चार किलोमीटर। फिर बाईं ओर मुड़ता है नौ किलोमीटर जाता है, तो यहाँ से आपका बायां कितना जा है ऊपर की नीचे, तो नीचे की तरफ होगा, तो नौ किलोमीटर गया। फिर बाईं ओर मुड़ता है और चार किलोमीटर जाता है, तो यहाँ से आपका बायां क्या हो जाएगा इधर की तरफ, तो चार किलोमीटर। प्रारंभिक स्थिति से अब कितनी दूर है, स्टार्टिंग पॉइंट ये, लास्ट पॉइंट ये। देखिए ये दूरी इधर तरफ, कलर को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, ये दूरी देखिए नौ है और यहाँ पर ये सात है, तो ये बची हुई दूरी कितनी होगी दो किलोमीटर। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा ऑप्शन बी दो किलोमीटर। अगला है प्रश्न चिन्ह के स्थान पर उपयुक्त विकल्प खोजें। पथिक जो है सफ़र करता है पथिक पर, नाविक जो है वो सफ़र कहाँ करेगा, ऑप्शन डी जहाज पर। एक क्वेश्चन आपको बताना है विषम। निम्नलिखित प्रश्न में कुछ शब्द दिए गए उनमें से विषम को छोड़कर कुछ समान विशेषताएं आपको इनमें से विषम को ढूंढना है। तो देखिए इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि क्या हो सकता है। ओके, अगला क्वेश्चन है चौवनवा, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख समुद्र पृथ्वी सूर्य के बीच संबंध को सही अच्छी तरह से दर्शाता है? समुद्र पृथ्वी सूर्य, देखिए सूर्य अलग है और पृथ्वी अलग है, पृथ्वी के अंदर सूर्य समाहित है, वो समुद्र समाहित है, तो ऐसा फिगर बनेगा। तो option A is right answer. अगला है हल करना है, तो 360 में सबसे पहले बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग डिवाइड वाला सॉल्व करेंगे, तो 360 में 12 का डिवाइड करेंगे, बारह तीन छत्तीस, तीस प्लस चार गुणे तीन ये हो गया। अब वो मल्टीप्लाई वाला सॉल्व करेंगे तो तीस प्लस बारह तो कितना आ जाएगा बयालीस। Option D is right answer. अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित सब प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार अन्य शब्द दिए गए हैं जिनमें से एक दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता, शब्द ढूंढना है वो। तो शब्द है आपका परमुटेशन, पर पिट्टू से अरे क्या है आपका, पढ़ सकते हैं तो क्या नहीं बन सकता है। तो एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं। पहला पहला है आपका, इसका अल्फ़ाबेट आपको ऊपर मिल रहा है तो देखिए पी आई पी, पी भी है, आई भी है, फिर पी भी है, फिर ई भी है, देखिए ई को देखते हैं, ई भी है, फिर डबल टी, डबल टी है, अब ई भी है, तो पहला बन सकता है। अब ऑप्शन वी रिप्यूट को देखते हैं, आर ई पी है तो आर भी है, ई भी है और पी भी है, फिर यू टी ई है, यू भी है, टी भी है, फिर ई है, तो ऑप्शन बी भी बन सकता है। ऑप्शन सी चेक करते हैं, पी ई एन, तो देखिए पी भी है, ई भी है, एन भी है। अब ए एन, ए भी है, अब एन नहीं मिल रहा है क्योंकि देखिए ऑप्शन सी में दो बार एन का यूज हो रहा है जो कि ऊपर नहीं है, तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, वह विकल्प चुने जो दिए गए संयोजन की दर्पण छवि से काफ़ी मिलता जुलता है। तो शब्द आपका फिक्सिंग है, तो पीछे से हम लोग पलटेंगे तो सबसे पहले जी की बारी है। जी जब दर्पण प्रतिबिंब जब जी का बनेगा तो कैसा बनेगा, तो आपका देख लीजिएगा ऐसा बन जाएगा, ऐसा। अब है एन की बारी, एन भी आपका चेंज हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा एन। फिर है आई की बारी, आई आपका वैसा ही रहेगा। फिर है एक्स, एक्स भी आपका ऐसा ही रहेगा। फिर है आई, फिर आई ऐसा ही रहेगा। फिर है एफ, एफ की पोजीशन चेंज हो जाएगी। तो ये जो अल्फ़ाबेट मिले हैं दर्पण प्रतिबिंब के, तो ऑप्शन सी में आ रहे हैं, तो option C is right answer. पहले देखिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम होगा, तो देख लेते हैं। सबसे पहले छोटा करते हैं हम लोग, तो ऑप्शन ए देख सकते हैं, बता रहा है ऑप्शन ए, पहले शिशु होगा, उसके बाद शिशु के बाद बच्चा बनेगा, फिर किशोर होगा, किशोर के बाद वो वयस्क होगा, फिर बूढ़ा हो जाएगा। तो option A is right answer. जितने भी क्वेश्चन थे लगभग मैंने सभी करवा दिए हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में पूरा का पूरा पेपर सॉल्व करवाऊंगा विद आंसर के साथ। तो थैंक यू.